दोस्तों, मैंने आपको कल ही एक वीडियो दिया था जिसमें आपको ये बताया गया था कि रशिया के deputy prime minister Yuri Borisov ने भारत को ऑफर किया है अपना नया एस फाइव हंड्रेड। जी हाँ, और ये कहा है कि भारत इसका पहला फॉरेन कस्टमर बने। दोस्तों, इसी के साथ साथ उन्होंने एक चीज़ और भारत को ऑफर कर दी है जिसकी ज़रूरत इस समय भारत को बहुत ज़्यादा है, और वो है अपना फिफ्थ जनरेशन का stealth fighter jet S U seventy five Checkmate. वही फाइटर जेट जो कि रशिया ने केवल एक्सपोर्ट पर्पज से बनाया है, सिंगल इंजन, जो कि टक्कर देने वाला है, एक्चुअली सो कॉल टक्कर देने वाला है एफ थर्टी फाइव को। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये प्रोजेक्ट अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, बना नहीं है, केवल कागज़ों पर है। इसका एक मॉडल बनाकर रशिया ने प्रेजेंट किया है दुनिया के सामने और इसको काफ़ी पॉपुलैरिटी भी मिली है, नो डाउट। क्योंकि अभी स्टील्थ फाइटर जेट की अगर बात करें तो दुनिया में बहुत ही कम फाइटर जेट है, तो इस वजह से इसे काफ़ी ग्लैमराइज भी किया गया। अब रशिया ने इसे एक्सपोर्ट के लिए बनाया जिसमें प्राइम कस्टमर उसका भारत ही है। और भी कुछ देश है छोटे मोटे, लाइक यूएई को ले लीजिए आप, या फिर इंडोनेशिया ले लीजिए, और जो भी रशिया के अफ्रीकन कंट्रीज़ वगैरह से अच्छे रिलेशनशिप है उन कंट्रीज़ को ले लीजिए। इस तरह की कुल दस बारह कंट्रीज़ है जिन्हें बेचने का टारगेट रशिया ने बनाया है। अब इसके पीछे रशिया का एक और एम है कि दो सौ फाइटर जेट तो बाकी सारे फ्रेंडली कंट्रीज़ को बेच दिए जाएं, लेकिन सौ फाइटर जेट भारत को बेचे जाएं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि रशिया का प्राइम कस्टमर भारत है। तो इसी को लेकर फिर से रशिया के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने एक ऑफर दिया है। एक्चुअली ऑफर क्या दिया है वो तो काफ़ी कॉन्फिडेंट लग रहे हैं। उन्होंने कहा है कि भारत को सौ फाइटर जेट बेचने हैं और इस समय भारत की एयरफोर्स को स्टेल्थ फाइटर जेट की ज़रूरत भी है। तो ऐसी परिस्थिति में उन्हें विश्वास है कि भारत हंड्रेड के करीब इसका ऑर्डर प्लेस कर देगा। तो यहाँ पर अब क्वेश्चन यही उठता है कि क्या भारत इसके लिए ऑर्डर करेगा? तो इसके लिए हमें हमारी एयरफोर्स की तरफ से दिए गए पुराने बयानों को देखना पड़ेगा, जिसमें हमारी एयरफोर्स की तरफ से ऑफिशियल बयान दिया गया था कि हमें किसी भी फॉरेन कंट्री का स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं खरीदना है। वो लोग AMCA के लिए रुके हुए हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये एस यू सेवेंटी फाइव भी अभी बनकर रेडी नहीं हुआ है। दो हज़ार पच्चीस में इसकी पहली फ्लाइट होनी है और उसके बाद इसका मास प्रोडक्शन होना है। तो इसी टाइमलाइन के लगभग तो हमारा AMCA भी उड़ने वाला है। तो भला फिर हम लोग किसी और कंट्री का फाइटर जेट क्यों खरीदे, जबकि हमारे AMCA की अगर बात करें तो वो इससे ज़्यादा सुपीरियर होगा, वो ट्विन इंजन होगा, ये सिंगल इंजन है। तो ऐसी परिस्थिति में दिखाई तो नहीं देता कि भारत इस तरह का कोई फाइटर जेट रशिया से खरीदेगा। दूसरी बात दोस्तों, अगर मान लीजिए हम लोग सौ की तादाद में एस यू सेवेंटी फाइव खरीद भी लेते हैं तो सोचिए उससे हमारे जो इंडिजीनियस प्रोजेक्ट हैं उनके ऊपर कितना असर पड़ेगा। सौ फाइटर जेट अगर आ जाएंगे तो फिर हम लोग AMCA की तरफ क्यों ध्यान देंगे, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट ही कुछ जो स्टेल्थ फाइटर जेट की होने वाली है वो डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी के लगभग होने वाली है। तो अगर सौ ये खरीद लिए तो फिर बाकी पर हम लोग ध्यान नहीं दे पाएंगे। और रही बात सिंगल इंजन के फाइटर जेट की, तो इसकी कमी हर हाल में हमारा राफेल पूरा कर देता है। राफेल स्टेल्थ नहीं है, लेकिन फिर भी वो बैटल टेस्टेड है और बहुत ही ज़्यादा रिलायबल फाइटर जेट है। हम लोग सौ एस यू सेवेंटी फाइव खरीदे, इससे बेटर है कि जो हमारे पास छत्तीस की संख्या में राफेल खड़े हैं वो इनसे ज़्यादा पावरफुल होंगे। क्योंकि रशिया का फाइटर जेट भी स्टेल्थ हो इसकी कोई गारंटी नहीं है। अभी जो रशिया का एग्जिस्टिंग जो स्टेल्थ फाइटर जेट है एस यू फिफ्टी सेवन, उसके बारे में भी कहा जाता है कि ये फुल्ली स्टेल्थ नहीं है।
तो फिर SU75 के ऊपर कैसे ट्रस्ट कर लें? कहीं ना कहीं सिनारियो अलग बन जाता है ऐसी परिस्थितियों में। लेकिन जो चीज़ अभी बनी ही नहीं है, केवल कागज़ों पर है वो, उसे खरीदने से फिलहाल कोई मतलब है नहीं मेरे हिसाब से। अगर यहाँ पर भारत S five hundred की कोई डील करता है तो नो डाउट वो भारत के लिए अच्छी होगी, लेकिन SU75 एक की संख्या में भी खरीद लेना भारत के लिए नुकसान, नुकसान और सिर्फ नुकसान है। बाकी आपका क्या मानना है, क्या भारत ने AMCA से पहले इनको खरीदना चाहिए या फिर नहीं? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।